हलो बच्चों कैसे हैं आप आज हम लोग स्टार्ट करेंगे कमपारीजन आफ टू और मोर दैन टू सर्ड्स बेटा आप सबी लोग अपनी कॉपी खोल लीजिए और हेडिंग डालिए कमपारीजन आफ टू और मोर दैन टू सर्ड्स बेटा इसको हम लोग एक्जामपल्स की हल्प से अच्छे से समझ लेते हैं ठीक है बेटा तो फर्स्ट एक्जामपल हीए कमपेर फोर्थ रूट ओफ सिक्स एंड क्यूब रूट ओफ फाइब बेटा इन में कौन किसे से बड़ा है या इन में कौन किसे से छोटा है ये कमपेर करना है तो सबसे पहले हम लोग इन दोनों सर्ट के ओडर का एलसियम लेते हैं तो बेटा फोर एंड थ्री का एलसियम कितना होगा 12 के बराबर अब इन दोनों सर्ट के ओडर को एलसियम के बराबर तो बेटा प्रीवियस लेक्चर में ओडर चेंजिंग प्रॉपर्टी से किसी दिये हुए सर्ट का ओडर चेंज कैसे करते थे ये हम लोगों ने सीखा है तो बेटा इस सर्ट के ओडर में किस नैचुलल नंबर का मल्टिप्लाई करें कि प्रोडक्ट एलसियम के बराबर देट इस टोएल्ब के बराबर आ जाए थ्रीका अब इसी थ्रीको अंदर वाले नंबर की पावर में चड़ा देते हैं इस थ्री में किस नैचुलल नंबर का मल्टिप्लाई करें कि प्रोडक्ट एलसियम के बराबर हो जाए फूर का अब इसी फूर को अंदर वाले नंबर की पावर में चड़ा देते हैं ठीक है बेटा यह आएगा 12th root of 6 का होल क्यूब कितना होगा बेटा 216 एंड बेटा यह आएगा 12th root of 5 की पावर 4 कितना होता है 625 अब ओर्डर सेम करने के बाद root के अंदर वाला नंबर observe कीजिए इन में कौन सा नंबर बड़ा है 625 तो बेटा यह वाली सर्ड इससे बड़ी होगी अब यह सर्ड आई कहां से? यहां से और यह सर्ड कहां से आई? यहां से तो बेटा अगर यह इससे बड़ा है तो फिर यह इससे बड़ा होगा I hope आप मेरी बात को अच्छे से समझ गए होंगे इसलिए cube root of 5 greater than 4th root of 6 बेटा इन दोनों सर्ड का comparison हो चुका है तो अब अगला एक्जाम्पल लिए example number 2 arrange the following in ascending order ascending order लिखिये या increasing order एक ही बात है स्क्वार रूट आफ टू कॉमा फूर्थ रूट आफ फाइब एंड क्यूब रूट आफ थ्री बेटा इंसर्ट को increasing order में अरेंज करके लिखना है चीके बेटा तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बेटा जब यहाँ पर कुछ नहीं लिखा होता है तो कितना होता है टू यह previous lecture में हम लोगोंने अच्छे से सीखा था तो बेटा अब हम लोग क्या करेंगे इंसर्ट के order का LCM लेते हैं तो इंसर्ट के order का LCM कितना आएगा मेरे ख्याल से 12 के बराबर अब इन सर्ट के order को 12 के बराबर बनाएगे ठीक है बेटा यह सॉल्व होके आएगा 12th root of 2 की पावर 6 कितना होता बेटा 64 यह सॉल्व होके आएगा 12th root of 125 and यह सॉल्व होके आजाएगा 12th root of 81 बेटा order सेम करने के बाद अब root के अंदर वाले numbers को observe कीजिए इन में जो ascending order होगा वही इन सर्ट का ascending order होगा तो बेटा 12th root of 64 फिर 12th root of 81 फिर 12th root of 125 I hope आप मेरी बाद को अच्छे से समझ गए होंगे अच्छा बेटा यह 12th root of 64 कहां से आया था यहां से square root of 2 यह 12th root of 81 कहां से आया था यहां से q root of 3 बेटा यह 12th root of 125 कहां से आया था यहां से फूर्थ root of 5 बेटा यह 3rds increasing order में अरेंज हो चुकी है ठीक है बेटा अच्छा अब दो कुस्षन होंबर्क में लिख लीजिए यह आपको होंबर्क में करना है कुस्षन नमबर 1 compare cube root of 5 and 4th root of 3 कुस्षन नमबर 2 compare square root of 2 and cube root of 5 बेटा इसको नोट कर लीजिए फिर हम लोग कुछ search related examples कर लेते हैं ताकि search को अच्छे से समझ लें फिर rationalization start करेंगे ठीक है बेटा तो इसको पहले नोट कर लीजिए इस कुस्षन को नोट कर लीजिए फिर इसके सारे parts को नोट कर लीजिए क्या कह रहा है यह कुस्षन यह कह रहा है इन search को simplest form में convert कीजिए तो first part square root of 75 बेटा मेरी बात को ध्यान से सुनिए रूट वाले कुस्षन में एक thinking develop करनी होती है क्या अगर आपके मन में यह ऐसास हो रहा है कि रूट के अंदर जो भी number निखा है वहां से रूट के बाहर कुछ ना कुछ निकल रहा है तो उसको सबसे पहले करेंगे बाद वाकि सारे गाम बाद में जैसे फोर वाई six fraction को देख के यह मन में ऐसास होता है इसको हम सिंप्लिफाई कर सकते हैं इसको हम 2 से काट सकते हैं 2, 2, 4, 2, 3, 6 तो यह आ जाएगा 2 by 3 इसी तरह से रूट वाले कुस्सन में आपके मन में यह एसास होना चाहिए आना चाहिए कि रूट के अंदर जो भी नमबर लिखा है अगर उससे कुछ ना कुछ रूट के बाहर निकल रहा है तो उसको सबसे पहले करेंगे बाद बागी सारे काम बाद में करेंगे ठीके बेटा आई हूप आप मेरी बाद को अच्छे से समाधी गया होंगे अब इस कुस्सन को करना स्टार्ट करते हैं बेटा तो बेटा 75 का प्रैंट फेक्टराइजिशन बताईए 3 इंटू 5 इंटू 5 अच्छा बेटा ये बताईए अगर ओर्डर की प्लेस पे कुछ नहीं विखा होता है तो क्या होता है 2 ठीके बेटा अच्छा इस सार्ड को ओर्डर डू है और यहां पर सेम फेक्टर्स की प्रोडक्ट का पेर भी है तो बेटा इस सेम फेक्टर्स के प्रोडक्ट के पेर से एक फाइबर रूट के बाहर निकलाएगा दिवा जाएगा 5 इंटू स्कॉयर रूट ओफ अब रूट के अंदर कितना बचा सिर्फ 3 ठीक है बेटा तो यह सौर को क्या जाएगा 5 इंटू स्कॉयर रूट ओफ 3 अच्छा बेटा क्या आप इस से ज़्यादा सिंप्लिफाइग कर पाएंगे नहीं इसका मतलब यह इसका मोस्ट सिंप्लिफाइड फॉर्म है तो बेटा 288 बेटा 288 का प्राइम फैक्टराइजेशन के जी रफ में मेरे साथ साथ 1 इंट फॉर फॉर 72 36 18 9 3 और 1 तो बेटा क्यूब रूट आफ 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3 ठीक है बेटा अच्छा इस साथ को आउर्डर 3 है और यहाँ पर सीम फैक्टर्स की प्रोडक्ट का ट्रपलेट यह बन रहा बेटा इसका ट्रपलेट बनाने के लिए हमें एक और 2 की जरूरत होगी लेकिन है नहीं तो ट्रपलेट बनेगा नहीं और इसका ट्रपलेट बनाने के लिए हमें एक और 3 की जरूरत होगी लेकिन है नहीं तो ट्रपलेट बनेगा नहीं तो बेटा इस सेम फैक्टर्स की प्रोटक्ट की ट्रिपलेट से एक टू बहार आ जाएगा तो टू इंटू क्यूब रूट ओव वेटा यही दो बचान तो इनका प्रोटक्ट कितना होगा तू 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 जा फोर और त्रीजा द्वैल त्रीजा तो बचा यह सॉल्व किया जाएगा तू इंटू क्यू रूट ओफ थर्टी सिक्स है वेटा क्या आप इससे ज्यादा सिंप्लिफाई कर सकते हैं नहीं इसका मदलब यह इसका मोस्ट सिंप्लिफाईड फॉर्म है यही हमारा क्या होगा आंसर ठीक है पेटा अब अगला पार्ट पार्ट नमबर थ्री फॉर्थ रूट ओफ वन जीरो टू फॉर तो बेटा वन जीरो टू फॉर का मेरे साथ साथ प्रैन फेक्टराइजिसन कीजिए फाइव वन तू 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 फाइब सिक्स न वन तू एट शिक्टी फॉर थर्टी तू शिक्टी तू एट फॉर तू तू वन ठीक है पेटा तो पेटा फॉर्थ औरूट ओफ एक डो तीन चार पांच तू एटू इंटू एंटू इंटू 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 कितनी मार हों गया этом two three c पांच छे साथ आड़नों दस ठीक बैटा अच्छा अब इस सर्ड का ओर्डर फोर है और यहां पर सेंग हेक्टर्स के प्रोड़क्ट का फोर बनाएए एक फोर बन गया यह दूसरा फोर बन गया और बैटा इसका फोर बनाने के लिए हमको दो और टू की जरूत पड़ेगी लेकिन यहां पर है नहीं तो फोर बनेगा नहीं ठीक है पीटा कि आन तो इस सेम फैक्टर्स के प्रोड़क्ट के फोर से एक दू बाहर निकाल आएगा और सिमलरली यहां यहां से जिए तो 2 इंटो 2 इंटो fourth root of बेटा, कितना बचाएं, सिर्फ four तो यह solve किया जाएगा fourth into fourth root of four ठीक है बेटा क्या आप इससे ज़्यादा simplify कर सकते हैं नहीं, इसका मतलब यह इसका most simplified form है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, answer question number four sixth root of one, four, five, six बेटा, one, four, five, six का prime factorization कीजिए two, seven, two, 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 eight, two, three, two, six, two, four, रोजा, two बेट रीजा, two, two, रोजा, two, nine रोजा, two, one, रोजा अब यह 3 से तो गटेगा नहीं बेटा 5 से भी नहीं अब 7 से ट्राइ करिए 7 मंजा 7 थ्रीजा फिर 13 मंजा आई हो आप मेरी बाद को अच्छे से समाझ गए होंगे इसका प्राइम फैक्टराइजेशन अच्छे से समाझ गए होंगे तो बेटा 6th root of 2 into 2 into 2 into 2 into 7 into 13 वेटा इस 3rd को order 6 है और क्या यहां पर same factors की product का 6 बन रहा है नहीं बन रहा है इसका मतलब इस root के अंदर से root के बाहर कुछ नहीं निकलेगा वेटा मन में ऐसास हुआ कि कुछ ना कुछ बाहर निकलाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ यह मेनत हमारी बेकार चली गई तो भी दन इसका मतलब लेकिन खारता है तो बिटा, पाट नमर फीब बेटा, part number 5 root 75 minus root 45 minus root 50 minus root 32 तो बेटा, सच से पहले हम लोग क्या सोचेंगे root के अंदर से, जो कुछ भी root के बाहर निकल रहा है उसको पहले करेंगे, ठीक है बेटा तो 3 into 5 into 5 minus 3 into 3 into 5 minus 2 into 5 into 5 minus 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2 ठीक है बेटा, अब और अर जगे कितना है 2, तो हम लोग अंदर तेर बनाएंगे तो यहाँ पे एक ही पेर बना, यहाँ पे भी एक ही पेर बना, यहाँ पे एक पेर बना, यहाँ पर दो पेर बने तो पेटा यह जाएगा 5 into square root 3 minus यह जाएगा 3 into square root of 5 यह जाएगा 5 into square root of 2 और यह जाएगा 2 into 2 square root of 2 ठीक है पेटा तो 5 into square root of 3 minus 3 into square root of 5 minus 5 into square root of 2 minus 4 into square root of 2 बेटा अब similar यह like search आपस में subtract and add भी हो जाते हैं तो हम लोग उनको add यह subtract कर लेते हैं तो बेटा सबसे पहले like search आप पता कि यह कहा कहा हैं यह नहीं है सिर्फ like search ठीक है बेटा तो 5 into root 3 minus 3 into root 5 यह minus 5 times square root 2 लिखा है और यह minus 4 times square root 2 लिखा है तो बेटा दोनों यह negative sign कें तो add हो जाएंगे तिया जाएगा minus 9 times square root of 2 बेटा क्या यह most simplified form है हाँ तो बेटा यही हमारा क्या हो जाएगा answer अगला पुसंद पार्ट नमबर 6 अगला पुसंद पार्ट नमबर 6 5 into cube root of 250 minus 7 into cube root of 16 minus 4 into cube root of 54 तो सथ से पहले हम लोग root के अंदर से जो पुछ भी root के बाहर निकल रहा है उसको करेंगे ठीके बेटा बेटा यहाँ पर जगए नहीं है तो यहाँ पर हम लोग इसका solution करेंगे तो 250 का prime factorization बेटा लिखी कितना होगा 5 into cube root of 250 का prime factorization तो बेटा यह जाएगा 2 into 5 into 5 into 5 into 5 plus 7 into cube root of 16 का prime factorization 2 into 2 into 2 into 2 minus 14 into cube root of वेटा 54 का prime factorization 2 into 3 into 3 into 3 into 3 ठीके बेटा अब साट का ओर्डर 3 triplet बनाएंगे एकी बनेगा साट का ओर्डर 3 triplet बनाएंगे एकी बनेगा तो बेटा यह 5 बाहर निकलेगा तो यह आ जाएगा 25 into cube root of 2 में plus यह 2 बाहर आ जाएगा 14 into cube root of 2 बेटा माइनस 14 into सीरे प्रोडरक्ट ही करने तें यह 3 बाहर निकल आएगा तो 14 into 3 कितना हो जाएगा 42 cube root of 2 अचा बेटा लाइक सर्ड्स एड़ भी होते हैं और सब्ट्रैट भी होते हैं तो बेटा यहाँ पर यह 3 सर्ड्स लाइक सर्ड्स हैं तो यह add and subtract हो जाएगे तो पहले इनको add कर लीजे फिर सब्ट्रैट करिए तो 25 में 14 एड किजिए कितना आजाएगा जल्दी बताइए थर्टी नाइन इंटू क्यू रूट आफ दू माइनस 42 इंटू क्यू रूट आफ टू ठीक है बटा अब इन लाइक सर्ट्स में निगीटिब बाला सर्ट बड़ा है और पॉस्टिब बाला सर्ट छोटा है तो ओबाराल जब यह एड होगा या आपका हैलो सब्क्रेक्ट होगा तो फाइनल आज़र हमारा निगीटिब में आएगा तो निगीटिब का 3 into 2 root of 2 बीटा यह solve हो किया जाएगा 3 into cube root of 2 बीटा यही अमारा क्या हो जाएगा most simplified form ठीक है बीटा अगला question part number 7 पहले इसको आप note कर लीजें ठीक है बीटा इस पर आप कि कि अधर कि पुर्ट फिप्पिन इंटू रूट थर्टीफाइव तो सबसे पहले रूट के अंदर से जो कुछ भी बाहर निकल आए उसको रूट के बाहर निकल लेंगे तो वह कुछ भी नहीं निकल रहा है देखनो थ्री इंटू फाइप इस लोग को यूज कीजिए दिया जाएगा इस तो यहां पर इन की प्लेस पर टू है तो बेटा यह जाएगा इसको रूट ओफ फिप्टीन इंटू थर्टीन फाइब हो सकता अब इस स्क्वाइर रूट के अंदर से पुछ ना पुछ स्क्वाइर रूट के बाहर निकल रहा हो तो इसका पाइब बाहर निकलाएगा तो फाइब इन्टू स्क्वाइर रूट ओफ अंदर कितना बचेगा 21 दिया जाएगा सॉल्वू के फाइब इन्टू स्क्वाइर रूट ओफ टू यही हमारा क्या जाएगा आंसर अगला पार्ट पार्ट नमबर एट जू रूट ओफ टू इन्टू फूर्थ रूट ओफ थ्री बेटा इम्पॉर्टेंट उसन है इसको हमें सिंप्लिफाई करना है तो कैसे करेंगे बेटा अगर हम इसको सिंगल रूट में लाना चाहें अभी तो दो रूट लगे हैं क्यू रूट एंड फूर्थ रूट तो हमें ओडर सेम करना होगा तो बेटा इनको ओडर सेम कर लिजे तो इनका एल सेम कितना है तो ओडर के बरावर लाना है तो यहां पे फॉर का मल्टिपलाई अंदर पावर में फॉर यहां पे थ्री का मल्टिपलाई और अंदर पावर में क्रीम दिया जाएगा 12th root of 16 into या जाएगा 12th root of 27 ठीक है पेटा अब order सेम हो गए तो ये वाला लग जाएगा nth root of a into nth root of v equal to nth root of a into b तो बिटा किया जाएगा 12th root of 16 into 27 ठीक है बिटा क्या root के बार से कुछ ना कुछ है निकल पाएगा नहीं निकल पाएगा same factors की product का 12 बनाना है कैसे बन जाएगा यहाँ पे 2 सिर्फ 4 बार multiply हो रहा है और 3 सिर्फ 3 बार multiply हो रहा है तो root के बाहर कुछ में नहीं निकलेगा तो यही हमारा answer हो जाएगा 12th root of इनका product किये इसको नोट कर लीजे 2 x square root of 3 division का symbol 3 x square root of 27 तो बेटा इसको नोट लिख सकते हैं 2 x square root of 3 upon 3 x square root of 27 बेटा सबसे पहले रूट के अंदर से जो भी कुछ root के बाहर निकल रहा है उसको पहले करेंगे तो ऊपर वाले रूट से तो कुछ नहीं बाहर निकलेगा लेकिन हां यहां से निकलेगा 3 x 3 x 2 बचेगा 3 ठीके बेटा तो root 3 root 3 cancel out हो गया तो यह हमारा कितना जाएगा 2 x 2 2 upon 9 sorry बेटा 2 upon 9 answer आएगा ठीक है बेटा आई हूप आप मेरी बात को अच्छे से समझ रहे होंगे कुछ बच्चे इसको एक और तरीके से सो सकते थे कि अगर हम root के अंदर से कुछ ना कुछ बाहर ना निकाल के और कुछ करें तो बेटा आप यह कर सकते थे 2 x 2 square root of 3 upon 3 x 2 square root of 27 इसमें आप nth root of a upon nth root of b वाला फार्मुला लगा देते दिया जाता nth root of a upon b तो बेटा 2 x 3 x 2 यह जाएगा square root of 3 upon 27 3 927 तिया जाएगा 2 x 3 x 2 square root of 1 x 9 तो बेटा यह जाएगा 2 upon 3 into 1 upon अब square root of 1 x 9 तो 1 x 3 आ जाएगा solve के छीगे बेटा तिया था 2 by 9 लेकिन यह आप समझने प्रोसेस आपका थूड़ा नंबा है अब लंबा तो नहीं कह सकते लेकिन अब पीकी आदर डालो कि square root के अंदर से जो भी बाहर निकल रहा है root के तो उसको पहले करने पर तो उससे क्या है हमारा question simplify हो जाता है और steps simple होने की chances होते हैं ठीके बिटा तो यहां पर law लगाने के बाद हमारा answer आ रहा है और यहां पर हम लोगों ने वही जो basic thinking है बच्चों बाली वह लगा के हम लोगों ने answer calculate किया है तो आप किसी की तरीके से कर सकते हैं ठीके बिटा डूनों यह method अच्छे हैं और simple भी हैं इसको note कर लिए हूँ question number 10 square root of 24 division का symbol q root of 200 इसको लिख सकते हैं square root of 24 upon q root of 200 बेटा सबसे पहले हम लोग root के अंदर से जो कुछ भी root के बाहर निकल जाए उसको कर लेते हैं तो बेटा यहां पर आ जाएगा 2 into root 6 upon कि 200 का प्राइम फेक्टराइजेशन कर लिजे करी बेटा इस ना देखे हैं इन फिप्टी 25 वह फाइव बन दिया जाएगा 2 into 2 into 2 into 5 into 5 तो बेटा है 2 into square root of 6 upon कि इस के अ रूट से एक टू बाहर निकलाएगा तो टू इन टू क्यू रूट और अंदर बजेगा 25 यह तो से हैंसल हो गया तो बेटा यह आजाएगा root 6 upon q root of 25 अब बेटा यहाँ पर 2 है यहाँ पर 3 है और हमें इवाला अगर formula यूज करना हो nth root of a upon nth root of b जो की होता है nth root of a upon b तो बेटा order सेम होने चाहिए कि ऐसा क्यों सोच रहे हैं क्योंकि इसको हमें single root में convert करना है अभी दो रूट दिख रहे हैं अब single root में तो तभी convert कर पाऊगे जब order सेम होगा और order सेम करनेंगे हम लोग कैसे order changing property से ठीक है बेटा तो इनका एल सिंग कितना होगा 6 तो बेटा यहाँ पे 2 का multiply यहाँ पे 3 का multiply तो बेटा यह हो जाएगा 6 का whole cube यह हो जाएगा 25 का whole square ठीक है बेटा यह आजाएगा 6th root of 216 और यह जाएगा 6th root of 625 तो यह जाएगा 6th root of 216 upon 625 ठीक है बेटा यह हमारा क्या हो जाएगा answer बेटा अगर अंदर कट पिट रहा होता तो हम लोग काट पिट लेते लेकिन आपे कट पिट नहीं रहा है ठीक है बेटा अब अगला बार्ट फार्ट नमबर 11 इस पिट रूट और फाइब में आप चिव रूट और टेन को डिवाइड करना है बेटा रूट के अंदर से पिछ ना कुछ रूट के बार निकली दा क्या नहीं तो फिर हमें इन दोनों रूट को सिंगल रूट में कनवर्ट करना है जोकि सॉल्व होने का एक ब्रॉसेस है तो बेटा अब ऑडर से मोने चाहिए तो ऑडर सेम करने के लिए इन दोनों का एलसियम तो बेटा यहां पे डू का मुल्टिप्लाइगर के अंदर वाले नमबर में जो पावर में है तू चड़ा अब देखें इन दोनों का आर्ट सेम होगे है तिया जाएगा छिफ्थ रूट ओफफ फाइव पॉन हंडेड नहीं तो बेटा अंदर सॉल्व हो जाएगा तिया जाएगा छिफ्थ रूट ओफ बन अपॉन ट्वेंटी यहीं हमारा क्या जाएगा अंसर अगला पार्ट पा कि एट एकी पावर फाइव इंटू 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 कि रूट ओफ फॉर एई स्क्वाइर बीन ठीक है पेटा इस तो बहुत सिंपल है तो सबसे पहले रूट के अंदर से जो भी कुछ रूट के बाहर निकल रहा है उसको पहले करेंगे तो बेटा टू इंटू टू अंद कि इन्टू क्यू रूट ऑफे इंटू ठीक है जो यहां पेक है तो बेर बनाएंगे एक पेर हुझ इसका पहर बनेगा नहीं एक और टू चाहिए होता तहब इक पहर बनेगा लिए कि एक बेर एक बेर ठीक है पेटा यानी तेयाने फैक्टर्स के प्रोडक्ट के तीन ही प्यार बने हैं let me 2-3 निपीटा यहां से टू बहार निकल आएगा यहांसे एंपान निकल आएगा और यहांся एंदर बचका कि उसनों कोई बाहर निगलेगा नहीं निगलेगा एंप क्रोड़क्ट कात्र Gift नहीं रहा है इसलिए hindsight से रूट के बाहर कुछ नहीं निकलेगा एंप दिया जाएगा क्यूब रूट ओफ टू इंटू टू इंटू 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 इसी रे मल्टिप्लाइब करके फोर ए स्क्वार भी ठीकर पेटा अच्छा अब कि इनको हमें सिंगल रूट में कनवर्ट करना है तो ऑडर सेम होने चाहिए तब ही तो हम लोग यह वाला फार्मूला लगा पाएंगे एनफ रूट ओफ इंटू एनफ रूट ॉफ इंटू इंटू भी इंटू इंटू वी अच्छी के बेटा तो यहां पे थ्री है और यहा थी हो जाएगा और यहां पर अंदर वाले नमर में फाबर टू हो जाएगा तो बेटा टू ए स्क्वाइर इंटू है शिक्त रूट आफ अब यह पावर डिस्टिब्यूट हो जाएगी बेटा कैसे देखो बेटा अगर ऐसा लिखा हो a into b की पावर 2 into c इन सब की होल पावर n तो यह n डिस्टिब्यूट हो जाएगा कैसे a की पावर n into b की पावर 2 पहले से यह तो 2 में n multiply हो जाएगा into c की पावर n I hope आप मेरी बाग को अच्छे से समझ गए होंगे तो पिटा यह जाएगा 2 की पावर 3 इंटू A की पावर 3 इंटू B की पावर 3 इंटू 6th root of 4 की पावर 2 इंटू A की पावर 4 इंटू B की पावर 2 ठीके पिटा अब order सेम हो चुके हैं तो 2 A स्क्वार इंटू 6th root of इंटू क्यूब लिखा है और यह 4 का ओल इसक्वार इंटू अब 4 का ओल इसक्वार इंटू इसक्ते हैं हम लोग 16 और 16 का मतलग 2 की पावर 4 ठीके पिटा तो 2 की पावर 3 2 की पावर 4 ती वह जाएगा 2 की पावर 3 इंटू 2 की पावर 4 मल्टिप्लाई होके 2 की पावर 7 ठीके पिटा अभी जब हम लोग आगे एक चेप्टर स्टार्ट करेंगे एक्स्पोनेंट एक्स्पोनेंट्स आप रियल नमबर तो पिटा वहाँ पे फार्मूला होता है एक की पावर यम इंटू एक की पावर यम यह बराबर होता है एक की पावर यम में पिलस यम बैसे आपने Prennius क्लास में यह पढ़ा होगा ठीके पिटा तो 2 की पावर 3 इंटू 2 की पावर 4 करेंगे तो यह 2 की पावर 7 इस फार्मूले से हो जाएगा अब A की पावर 3 इंटू A की पावर 4 A की पावर 7 B की पावर 3 इंटू B की पावर 2 B की पावर 5 छीए बैटा अब 2A स्क्वाइर इंटू 2 इंटू A इंटू 6th root of 1 2 बचेगा 1 A बचेगा पर बैटा B की पावर 5 तो यह solve हो क्या जाएगा आपका 4 इंटू A की उग इंटू 6th root of 2 A B की पावर 5 ठीके पीटा यही हमारा क्या हो जाएगा Most Simplified Form जो की इस कुसन का आंसर होगा I hope आप मेरी बाद को अच्छे से समझ गये होंगे अब अगला पार्ट पार्ट नमबर 13 इसक्वार रूट आफ 72 अपाउन 4 इंटू स्क्वार रूट आफ 72 माइनस 2 इंटू स्क्वार रूट आफ 18 सबसे पहले रूट के अंदर से जो कुछ भी रूट के बाहर निकल रहा हो उसको पहले कर लेते हैं तो यहां पे इसका प्राइम फेक्टराइजेशन करेंगे तो आप आएंगे कि 6 बाहर निकल रहा है 36 इंटू 2 ठीके पेटा similarly यह तो सेम है 4 इंटू 6 इंटू स्क्वार रूट आफ 2 माइनस 2 इंटू यहां से आप देखेंगे तो 3 बाहर निकल रहा है ठीके पेटा दिया जाएगा 6 इंटू स्क्वार रूट 2 और यहां पे आजाएगा 24 24 इंटू स्क्वार रूट 2 माइनस 6 इंटू स्क्वार रूट 2 तो बेटा 6 रूट 2 डिनाउमेनेटर में लाइक सर्ट पैड एंड सब्ट्रेक्ट हो जाते हैं तो 24 में 6 गया कितना मचा 18 स्क्वार रूट 2 रूट 2 से रूट 2 कैंसल 6 थ्रीजा तो सॉल्व के आगया 1 वाई 3 यही हमारा most simplified form है तो बेटा इसका यह answer होगा I hope आपको इन सर्ट के सारे solution अच्छे से समद में आयोंगे अब हम लोग next lecture में rationalization के बारे में पढ़ेंगे आज का लेक्चरी यहीं पर समाप्त होता है टाटा बाई बाई